काम चोर दूर बैठे बैठे जूम कर लिया यह नमकीन पारा बन चुका है तो आज मैं दिखाने वाली हूँ कि हमारे घर क्या बन रहा है कुछ कुछ स्पेशल बन रहें दिखाते हूं क्या बनता है यहाँ पर हम ले लेंगे चीनी रिफाइन चावल का आटा और मैदा अब हम दो ग्लास चीनी को पीस लेंगे हो गया आधा किलो आपने ग्लास है दो ग्लास नापने अपने यहाँ पर मैदा में थोड़ा से रिफाइन डाल के कल्लोंजी पाल के थोड़ा नमक मुलाइए दे को साम लेती है यहाँ पर में बता रही थी कि मैं नमकीन पारा का आटा साम रही और भावी मीठे वाले पारा का आटा साम रही है और यह बच्चा जिसका नाह में अर्हान जो ज़्यादा अब इसका हम थोड़ा सा बेल लेंगे और इसके बाद हम इसका चांद पारा बनाएंगे हम इस तरीके से हम चांद काट लेंगे यह जो ढखन होता है ना किसी पारा यह दिखरा है दिखरा है अब तुमाद बोल इस तरीके से हम चांद काट लेंगे यह जो ढखन होता है ना किसी भी शिशी और किसी भी बॉटल का ढखन हमें लेना है ठीक है और उस ढखन से हम इस तरीके से कट करेंगे काट ते वे इसके से कट करेंगे तो यह चांद की शेप में निकल जाएगा जिसक प्राइब लोग क्या करेगा इसे निचिकार करेगा अब बोड़ा जिसमा दिनी यह प्रोथा एक नुमाइब खाली पड़ावाई अब मैं जोप में आकर बैठे गई अब मैं जोप में आकर बैठे गई झाली आकर ओव़ाई अब खाली औरम آپ झाली अब बोड़ाव फ्रिंश यह रू़ाव हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु अब नमकिन पाड़े तो पुरे कट चुके है अब बनेगा ये मीठा वाला खसता अब रहा है अब रहा है कामचोर दूर बैठे बैठे जूम कर लिया और वीडियो पुला रहा है ये नमकिन पारा बन चुका है थोड़ा सा यहां पे बाकी है अब बाकी चुलहा पे चड़ा हुआ है तो यहां पर ये नमकीन खसता ये नमक पारा बन कर तियार हो गया हैं यहां पर ये चुड़ा तो अब मैं आ चुकी हूं बाहर सारी चीज़े बन चुकी है मैंने आपको दिखा दिया है और अब वो सारी चीज़े अभी on the way है मतलब जहां जाना थाना वहां पर है वहां पर जा रही है तो अगर मेरे वीडियो आपको अच्छे लगे तो लाइक करें कमेंट करें और हाँ नए है तो सब्सक्राइब जरूर करें फड़ा सपोर्ट कर दो और मेरा फेस्बूक पेज भी है वहां पर भी मुझे फॉलो करें सोफिया सुल्ताना89 के नाम से बस इतनी और क्या बूलू मैं तो के बाई